अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ chicken pulao. तो इसके लिए मैंने ले लिया है सात सौ ग्राम चिकन, जिसे मैंने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। उसकी जो भी गंदगी है वो निकाल दिया है और उसे दो से तीन पानी में वॉश कर दिया है। साथ ही में मैंने कुछ खड़े गरम मसाले ले लिए हैं। इनमें मैंने तेज़पत्ता, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी, लौंग, काली मिर्च और शाहजीरा ले लिया है। और साथ ही में मैंने मसालों में प्याज, चार प्याज, चार टमाटर, धनिया, पुदीना ले लिया है। और अदरक लहसुन, जो अदरक लहसुन और मिर्च का जो पेस्ट है उसका मैंने इस तरह से देखिए मैंने मसाला पीस लिया है इसका मोटा सा, मतलब ज़्यादा बारीक थिन नहीं किया है, महीन नहीं किया है, मैंने मोटा मोटा मसाला पीस लिया है। और और आप सात सौ ग्राम मेरा चिकन है तो आधा किलो मैंने बासमती राइस ले लिया है, जिसे मैंने अच्छे से धो करके साफ़ करके। तो अब मैंने एक बड़ा पतीला ले लिया है, गैस पर रख दिया है और साथ ही में दो बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल इसमें डाल दिया है। मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है, आप चाहे जो चाहे आप अपने हिसाब से जो मर्ज़ी आप जिस कुकिंग ऑयल में डाल बनाते हो खाना आप वो ले सकते हो। और मैंने उसी के साथ जब हल्का सा तेल गर्म हो गया तो खड़े मसाले इसमें ऐड कर दिए। ज़्यादा तेल गरम तेल में ना डालिए वरना मसाले जल जाएंगे। अब प्याज ऐड कर देंगे हम और प्याज को जो है अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। डार्क ब्राउन आपको नहीं करना है, गोल्डन ब्राउन तक ही करना है, या फिर आप पिंक भी कर सकते हो, क्योंकि अगर आप ज़्यादा गोल्डन ब्राउन करोगे, डार्क ब्राउन करोगे तो आपकी जो pulao का कलर है वो थोड़ा सा डार्क शेड में आएगा। और उसी के साथ मैंने हंड्रेड ग्राम दही लिया है, तो इसे मैं अच्छी तरह से फेंट रही हूँ। फेंट कर कभी भी दही दही को डालिए, सालन हो चाहे pulao हो या बिरयानी हो। और एक आधा नींबू हम ले लेंगे। नींबू। अब देखिए प्याज जो है हमारी गोल्डन ब्राउन होने लगी है। तो अब हम इसमें हमने जो मसाला पीस कर रखा था अदरक लहसुन और हरी मिर्च का, वो मसाला ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से इसे भून लेंगे। एक से दो मिनट तक मसालों को हमें बहुत अच्छी तरह से भून लेना है ताकि मसाले का जो कच्चापन है वो पूरी तरह से निकल जाए। अब जो हमारे टमाटर हमने काट करके रखे हैं, कट करके, वो हम ऐड कर देंगे और इसे भी अच्छी तरह मसाला में भून लेंगे ताकि मसा टमाटर जो है मसालों के साथ थोड़े सॉफ्ट हो जाए। अब हम चिकन जो हमने साफ़ करके रखा था वो चिकन हम इसमें ऐड कर देंगे। चिकन के भी मसालों के साथ अच्छे से भुनाई कर लेंगे। लगभग दो से तीन मिनट तक हम अच्छे से इसकी भुनाई करेंगे ताकि चिकन, टमाटर, मसाले अच्छी तरह एक दूसरे में घुल मिल जाए। और इसी वक्त पे हम टमाटर नमक भी ऐड कर देंगे, सॉल्ट भी ऐड कर देंगे। और सॉल्ट हम कम ही डालेंगे क्योंकि चावल डालने के बाद भी हम एक बार नमक को चेक करेंगे।
अब देखिए मसाले वगैरह मैंने अच्छी तरह से भून लिए हैं। अब इसमें धनिया पुदीना जो हमने काट कर रखा था वो ऐड कर देंगे। आधा ही डालेंगे, आधा हम बचाएंगे, पूरा नहीं डालना है अभी इस वक्त पर। इसकी भी अच्छी तरह से इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ, ताकि इसका एक अच्छी सी खुशबू, एक अच्छा सा फ्लेवर जो है वो चिकन में और मसालों में आ जाए। अब जो दही को हमने फेंट कर रखा था ये दही भी डाल देंगे। तो आधा मैंने दही डाला है, आधा मैं बचाऊंगी क्योंकि आधे का मैं रायता बनाने वाली हूँ। लगभग ये मेरे दो सौ ग्राम दही था, तो मैंने इसमें से सौ ग्राम दही इसमें डाल दिया है। अब इसकी भी अच्छे से भुनाई करेंगे। अब गरम मसाला पाउडर ऐड कर देंगे। और दही डालते वक्त हमेशा फ्रेंड ये याद रखना कि दही को जो है आप फास्ट फ्लेम पर ना डालना, वरना वो फूट सकता है। आप स्लो गैस करके ही दही डालिए। अब मसाला जो है अच्छी तरह से पक चुका है। देखिए आप देख सकते होंगे तेल दिखाई दे रहा है ऊपर। अब हम आलू कट करके डाल देंगे। मैंने एक बड़ा आलू लिया था इस तरह से, इसके मैंने इस तरह से छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं। अगर आप चाहो तो बड़े भी काट सकते हो और ज़्यादा भी आलू डाल सकते हो। मैंने कम डाला है क्योंकि हमारे घर में ज़्यादा नहीं खाते, तो मैंने अपने हिसाब से कट करके डाला है। अब इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हम। और अब मैंने दो गिलास चावल ले लिए थे, तो उस हिसाब से मैं चार गिलास पानी डालूंगी। तो मैंने पानी डाल दिया है। अब पानी में हम बॉईल आने देंगे। और इसी बीच में हम जो है नींबू का रस भी ऐड कर देंगे। नींबू जो मैंने आधा लिया था वो मैं इसमें अच्छे से निचोड़ लूँगी। नींबू डालने से हमारे जो चावल है वो बहुत खिले खिले पकेंगे, एक दूसरे से चिपकेंगे नहीं। तो नींबू को सारा मैं अच्छे से निचोड़ दूँगी। तो अब मैं नमक भी ऐड कर दूँगी इसमें, अकॉर्डिंग टू टेस्ट डालूँगी मैं। पहले हमने डाला था नमक मसाला भूनते वक्त, अब और थोड़ा मुझे कम लग रहा है, मैंने कम ही डाला था तो मुझे डालना अब ज़रूरत थी इस वक्त। तो आप भी चेक करके बराबर डालिएगा। अब धनिया पुदीना हम थोड़ा और डाल देंगे ताकि अच्छा सा टेस्ट आ जाए। अब इसे हम बॉईल आने देंगे। बॉईल जब ये बॉईल अच्छे से अच्छे अच्छी तरह से एक बार हिला लेंगे ताकि चारों तरफ से जो है आलू चिकन सब अच्छे से पके। अब ढक्कन ढक कर इसे और पाँच मिनट इसे बॉईल आने देंगे। तो देखिए बॉईल आ चुका है। पाँच मिनट के बाद मैंने गैस को फास्ट रखा है। अब हम इसमें जो हमारे चावल जो हमने धुल के रखे थे, देखिए मैंने छन्नी में डाल के रख दिया है ताकि इसका पानी निकल जाए। अब मैं इसे डाल दूँगी पतीले में बिस्मिल्लाह बोलकर। तो अब ये मैं डाल दिया है मैंने चावल सारे। अच्छे से एक बार चम्मच करछी हिला देंगे इसमें ताकि चावल जो है वो चारों तरफ से इवनली पक सके। गैस को इस वक्त फास्ट ही रखना है आपको और ज़्यादा मत हिलाइएगा फ्रेंड्स, एक से दो बार हिला के आप बस, क्योंकि जो हमारे चावल है वो भीगे हैं, उन्हें टूटने का डर है उनका। अब चार हरी मिर्चें डाल देंगे।
अब ढक्कन ढककर जो है हम इसे बॉईल आने तक पकाएंगे। फिर उसके बाद हम ढक्कन हटाकर चेक करेंगे। लगभग ये पकने के लिए दस से पंद्रह मिनट हमें इसे ढक्कन ढककर ही पकाना है। बीच में एक से दो बार हम करछी और चम चम्मच हिला लेंगे ताकि वो नीचे से पकड़े नहीं चावल। तो देखिए मैंने एक से दो बार हिलाया था इसे ढक्कन हटाकर। तो आपको भी इसे चेक करते रहना है ताकि ये नीचे से जले नहीं। तो ये देखिए चावलों का पानी जो है वो खुश्क होने लगा है। अभी भी इसमें थोड़ा सा पानी रह गया है, तो इसे हम जब हम दम लगाएंगे तब हम इसे सुखा लेंगे पानी को। बहुत ही अच्छा लजीज pulao बना था, chicken pulao. दाना देखिए इसके दाने भी जो है एक दूसरे से चिपक नहीं रहे नींबू के रस की वजह से। अब मैं एक किचन टॉवेल ले लूँगी, उसके उसके ऊपर ढक्कन पे लगा दूँगी और साथ में एक वज़न कोई भी चीज़ मैंने उस पर रख दिया है। और तवा मैंने रखा है दम के लिए ताकि जो चावल का पतीला जो है वो चावल नीचे से पकड़े नहीं तो पतीले में। तो फास्ट गैस पर पहले हम रखेंगे दस मिनट के लिए, फिर उसके बाद बीस से पच्चीस मिनट तक हम स्लो गैस पर रखेंगे। तो देखिए चावल मेरे दम हो चुके हैं माशाल्लाह से। ऊपर से मैंने थोड़ा धनिया पुदीना डाल दिया था। ये मेरे अच्छे से चावल दम हो चुके हैं, मैं आपको बताती हूँ। बहुत ही खिले खिले बने थे, बहुत ही लजीज pulao बना था। और फ्रेंड मेरे मोबाइल की जो बैटरी है वो ख़त्म हो चुकी थी, जिसकी वजह से मैं सर्विंग सर्व करके आपको नहीं बता सकी, लेकिन माशाल्लाह से बहुत अच्छे बने थे। आलू मटर chicken भी अच्छे से गल चुका था। और ये देखिए चावलों को मैं चेक कर रही हूँ, बहुत अच्छे से बन गए थे। तो फ्रेंड आप भी मेरे तरीके से बनाइए। और चावल जब मेरे दम हो चुके थे ना तो मैंने उसको तुरंत नहीं खोला था, मैंने उसको दम पर ही छोड़ दिया था तवे पर गैस ऑफ करके। तो जब वो थोड़ा सा मतलब दस से पंद्रह मिनट के बाद मैंने उसे ढक्कन हटाकर चेक किया था। तो आप भी मेरी recipe को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी recipe बहुत पसंद आएगी। तो मुझे अपना अपनी दुआओं में याद रखिए, अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए फ्रेंड। अगर आपको मेरी recipe पसंद आई होगी तो एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। जब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।